एलो दोस्तो अमारे यूटूब चैनल फर्स राइट एजूकेशन पे आप सभी का स्वागत है सबसे पहले तो वही हमारे साथियों और विद्यार्थियों को वही राम राम दोस्तो आज का हमारा टोपिक रहेगा सवीदान में अनुछेद नंबर 243 जिसमें क्या बात हुई है लोकल गवर्मेंट की बात हुई है यानि कि पंचायती राजसंस्थानों की बात हुई है जिसमें हम पंचायतों के बारे में और नगरपालिखा के बारे में पढ़ेंगे जिससे लेटिड आपके HSSC के जितने भी एक्जाम है उनमें बहुत ज्यादा क्योशन पूछे जाते हैं खासकर हरियाना ग्रामशी के एक्जाम में अभी आपने देख्या कि आर्टिकल 243 से एक तो डायरेक्ट आपके आर्टिकल के उपर क्योशन पूछे गए और एक जर् जितने भी जर्णल क्योशन हो सकते हैं उन सभी को बिल्कुल विस्तार से पड़ेंगे ताकि आपका एक्जाम में एक भी नमबर ना कटे भई ठीक है इससे कोई भी एक्जाम हुवई सभी के लिए मैतवपूर्ण है चाहे आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी ठीक है चलो भी शुरुवात करते हैं देखिए आर्टिकल 243 में सबसे पहले बता देते हैं आर्टिकल 243 से और 243 ओ तक पंचायतों की बात हुई है किसकी बात हुई है और 243 पी से और 243 जड़ जी तक किसकी बात हुई है नगर पालिकाओं की बात हुई है पहले पी से 243 जड़ जी तक कहां पर पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे हम नगर पालिका के बारे में ठीक है पहले पंचायतों के शुरुवात करते हैं सुविदान में दी पंचायत लिख्या हुआ है क्या लिख्या हुआ है कि अर्टिकल 243 बही 243 में दी गई हैं परीबासाएं य इसके साथ में population की परिभासा, इसके साथ में और कुछ जो भी ट्रम आपकी पंचायतों में यूज होती हैं, उन सभी की जो definition यानि की परिभासा कहां पे दी हुई है, article 243 में दी हुई है, 243 में परिभासा हैं, और यानि की definition हिंदी और इंग्लिस दोनों को साथ में लेके चल बभी, ठीक है, आप नोट करने की बजाएं एक screenshot लेंगे और बाद में नोट करेंगे, साथ साथ में नोट नहीं करेंगे, समझने के उपर ज्यादा ध्यान देंगे धिनगों, ठीक है, article 243 में क्या बात हुई है, ग्राम सबा की बात हुई है, और 243 कय में ग्राम सबा की बा सब्सक्राइब ने उनको क्या सक्तिया दी है उन सभी की बात कहां पर हुई है 243 के में हुई है या फिर 243 ए में हम बोल सकते हैं हम एक पढ़ेंगे वह एक तरफ से पढ़ लेते हैं आप इसके अनुसार आप अपने आप यानकी सेट कर लेना वह इनको इसके बाद वह आर्ट 243 की बात करते हैं Constitution of the Panchayati यानकी पंचायतों के गठन की बात हुई है कौनसे आर्टिकल में आर्टिकल 243 B में पंचायतों के गठन की बात हुई है ठीक है किस परकार पंचायतों का गठन किया जाएगा यह हमने हर्याना पंचायती राज में बहुत अच्छे से पढ़े है ठीक है इससे आगे की तरफ चलते है आर्टिकल 243 C वही 243 C में क्या है composition of pancayet यान की pancayetों की सनरचना किस परकार होगी ये कौन से अनुछेद में दिया गया है तो ये कौन से वही आर्टिकल 243 C में या फिर हम कह सकते हैं आर्टिकल 243 गय में दिया हुआ है किस परकार किस वार्डों में यानकी एक area constituency को वार्ड के अंदर बाठ आ जाएगा उसमें किस परकार से election होगा किस परकार से सदश्या चुने जाएंगे इन सब की बात कहां पे हुई है 243 गय में हुई है ठीक है इसके बाद 243 D में चलते हैं reservation of city यानकी सथानों का आरक्सन सथानों का आरक किस परकार होगा हमें पता है कि उनकी population के ratio के हिसाब से होता है महिलाओं का आरक्षन किस परकार होगा महिलाओं को 33% आरक्षन दिया गया है यह सभी आप लोग जानते है हरियाना में महिलाओं का आरक्षन 50% कर दिया गया है हम इससे पिछे अट जाते हैं यहां से हम इसको बताते हैं बई, 243E में क्या है कि डुरेशन ओफ पंचायत है, यानि कि पंचायतों का कारियकाल की बात हुई है बई, कौन सा आर्टिकल है बई, तो आर्टिकल 243 अड़े है ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं, आपके एकजामे कई बार पुछा भी जाता है कि पंचायतों क का कारियकाल कितना होता है, तो हम कहते हैं कि बी, कितना होता हुई, पांच साल का होता है, जब तक उनको भंग ने किया जाए, कारियकाल पांच साल का होगा, और जब उनको भंग कर दिया जाए, तो फिर दोबारा से इलेक्शन कराए जाएंगे, छे महिने से अगर कम टाइ प्रश्या हुआ है तो कोई इलेक्षन नहीं होगा 6 महिने से अगर ज्यादा टाइम है तो 6 महिने के अंदर इलेक्षन को कराया जाए जो भी जो भी पंचायत बचेंगी यहनगी बचेंवे टाइम पिरियेड के लिए कारिये करेंगी इसकी बात कहां पे हुई है 243 कि विए क'RE में हुई है दोस्तों अमने इसमें जितना बी हर्याना पंचायती राज मे पड़ा हैं उसमें जितना भी हवह इशे आर्टीखल से बना गया पेहले सवीदानने हमें यह पावर दी है कि विधास्वाँ को यह पावर दी है फिर राज्य की विदान सभा ने उसी के हिसाब से अपना एक क्या बनाया है एक्ट बनाया है हरियाना पंचाइती राज्य एक्ट जो हम बोलते हैं ठीक है यहां तक हम आ चुके हैं बई 243 F के उपर बात करते हैं तो डिस्क्वालिफिकेशन फोर दी मेंबर्शेप यान की सदश्यों के नी हरता हैं नी हरता हैं तो कोई हिंदी अच्छे से जानता होगा वही उसको इसका वर्ड मिनिंग पता होगा आप अपनी तरफ से क्या यूज कठकते हैं सदश्यों की एयोगताएं की बात कहां पर हुई है 243 F में इसमें कुछ ऐसा कहा गया है कि जो भी जो की रज्य की विदानसभा का इलेक्शन लड़ सकता है वो इसका भी इलेक्शन लड़ सकता है लेकिन एक कंडिसन है साथ में यह भी दिया गया है कि जो रज्य की विदान सभाका इलेक्षन नहीं लड़ सकता वो इसका भी इलेक्षन नहीं लड़ से था केवल एक उमर को छोड़के क्योंने के लिए पट्चिस साल के उमर चाहिए और यहां पर कितनी चाहिए जर्नल के उसी में भी करेंगे 21 सा यानि की इनका सदशय पंचायत का सदशय बनने के लिए कितनी उमर चाहिए बही 21 साल चाहिए ठीक है तो ये बही इसके लिए कुछ हय योगताय दिगई है कि वह किसी न किसी त्रीक से यानिकी डिसक्वालिफाई है तो बही उसमें बताए गया है इसके बाद 243 जी में 243 मे में दिया गया है इसमें कहा गया है कि राज्य की विदानसवा यहिंके पंचायतों को ऐसी सक्टि दे ताकि वो एकल गवर्मेंट के तरीके से यह यह बाता कहां पे हुई है 243 में हुई है इसके बाद बढ़ते हैं 243 ह में पावर्ट ओ impose the taxes fund of the authority पंचायतों दवारा कर अधीरोपित करने की सक्तियां वह उनकी निदियां यान कि पंचायत कौन-कौन से टेक्स लगा सकती है ये भी कहा गया है कि राज्ये के विदानसभा जो टेक्स लगा सकती है वो पंचायते भी हमारा डायलोग है कि हर ग्राम पंचायत या ग्राम सभागा एक ग्राम फंड होना चाहिए कौन सी दारा के अंतरगत है तो दारा 49 के अंतरगत है ये भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया है यानि कि वितायोग के गठन की बात हुई है बहुत ही इंपोर्टेंट आर्टिकल है वही वितायोग के गठन की बात कौन से अनुचेद के अंतरगत यानि कि कौन से आर्टिकल के अंतरगत हुई है तो आप बताएंगे आर्टिकल 243 आई यानि की नोवे नमबर के उपर है वाई, आई का नमबर कौन से है, नोवे नमबर के उपर है, तो वितायो के गठन की बात कौन से आर्टिकल में हुई है, आर्टिकल 243 आई में हुई है, यानि की 246 में हुई है, वितिय स्थिती के पुनर विरलोकन के लिए वितायोग का गठन, वितायोग का गठन कोन करता है, हभी सबसे पहली बात बता देते हैं, सेंटर के उपर, जब आपके लिए, जब आपके टेक्स के बटवारे को लेके, या इनकी जब एक वितायोग का गठन किया जाता है, तो वो राष्टपती के दवारा किया जाता है, ल प्रून की स्थीति को किस परगास को दा रहा जाए उसकी बात कौन से आर्टिकल में हवई 243 आई में हुई है राज्येपाल को वो रिपोर्ट देता है फिर राज्येपाल क्या करता है विदानसवा के सामने उसको पेस करता है सेम तू सेम नगरपालिका में भी होगा ठीक है आपको याद रखना है वितायो जर्नल क्योशन कर लेंगे हम बाद में जो भी जर्नल क्योशन होंगे लेकिन आप आप याद रखेंगे वितायो के गठन की बात कौन से आर्टिकल में हुई है तो 243 आई में हुई है बहुत ही इंपोर्टेंट आर्टिकल हुई इसके बाद 243 जे में चलते हैं audit of account of the panchayet यानिकि audit का मतलब होता है some prickshya यानिकि जाच करना भई खातों की जाच की बात यानिकि खातों की जाच की बात कौन से स्विधान के कौन से article में हुई है तो आप याद रखेंगे 243 जे में हुई है यानिकि ये में हुई है पंचायतों के लेखाओं की प्रिक्षा यानिकि खातों की प्रिक्षा की बात कहाँ पे हुई है 243 एने में हुई है थोड़ा सा याद रखें वई इसके बाद वई बहुत important आर्टिकल आ है 243 क यानिकि वई election to the panchayet पंचायतों का election कराने की बात सुईदान के कौन से आर्टिकल में हुई है तो 243 क में हमने पहली भी बहुत बार बताया है कल की कलास में भी हमने ये सब डिसकस किया है लेकिन दोबारा से बता रहे है 243 क में election to the panchayet की बात हुई है क्या होगा की panchayet और इसके नगरपालिका नगरपालिका के लिए अलग article बनाया गया है आर्टिकल जड ए है भई ठीक है आर्टिकल जड ए है लेकिन यहाँ पे क्या का आगया कि panchayetों के election कराने के लिए एक election commission का गठन किया जाएगा रज्यपाल एक election commissioner को चुनेगा जो की इनके उपर दिसा निर्देश पूरे election के उपर दिसा निर्देश कौन रखेगा कि रज्यव चुनाओ आयोग यान कि रज्यवाचन आयोग करेगा कौन से सुईदान के कौन से article के तहत करेगा वई तो 243 क के तहत करेगा आप इतना याद रखें फिलाल ओर जर्नल क्योशन में देखते हैं वई 243 L यान कि बारवे नमबर के उपर है क्या है संग राज्ये छेत्रों में लागू होना यान कि ये पंचायतों के जो article है ये union territory में कहां कहां पर लागू होते हैं इसकी बात कहां पर हुई है 243 L में हुई है वई इसके बाद आगे की तरह बढ़ते हैं 243 M part not apply to certain area यान कि इस बाग का कुछ छेत्रों में लागू नहीं होना यान कि पंचायतों के कुछ article के कुछ जो लोग हैं वो कहां पर लागू नहीं होते हैं जैसे भी Nagaland का Megalyah का एरिया हो गया वहां पर ये लागू नहीं होता है उसके अलावा वेस्ट बंगोल में गोर्खा हिल्स है तो वहां पे भी यान कि यह चीजे लागू नहीं हो तक क्योंकि वहां पहले से कुछ काउंसिल बने हुए है तो उसमें इसकी बात हुई है आपको डारेक्ट बस यह याद रखना आप ज्यादा डिटेल में नहीं जाएं डेके तैथ है डेके तैथ है दोस्तों तेरतालिस एन में वही गंटिन्वेंस ओफ दी एक्जिस्टिंग लाइंड पंचायत यान कि विद्धिमान विदियों और पंचायतों का बना रहे ना दोस्तों जब यह इसमें संसोधन वहा था तो उससे पहले पंचायते ऐसा नहीं है पहले से जो पंचायत चली आ रही है क्या वो लागू रहेंगी इसमें कहा गया हाँ भई लागू रहेंगी जब तक स्टेट उनको नहीं बदलता तब तक जब तक उनका करियेकाल पूरा नहीं हो जाता वो लागू रहेंगी भई ऐसी बात कही गई है स्टेट चाहे तो एक अमेंडमेंट के थ्रू उनको भंग करके दोबारा से करवा सकता है, सी बाते हुई है, कौन से आर्टिकल में हुई है, 243 N में हुई है, 243 O में, यानि कि वे इलेक्टोरल मेटर, यानि कि क्या का आगया है, निर्वाचन समंधी मामलों में, इस दो 143 O में है, ये ठीक है एक बार थोड़ा सा अब आप सोचें कि भई यह हमें यह याद नहीं हो रहे क्यों याद नहीं हो रहे हर्टिकल 243 में क्या बात हुई है 243 E में उनके कारियकाल की बात हुई है 243 F में डिस्क्वालिफिकेशन की बात हुई है 243 G में उनके प्राधिकार ओथोर्टी उनकी सक्तियों की बात हुई है पंचायतों की और 243 H में टैक्स किस परकार लगाया जाएगा 243 I में वितायों के गठन की बात होगी और 243, जै में खात्तों की जाच कराई जाएगी 243, के में पंचायत के इलेक्षन कराए जाएगे और 243, अल में mutually यानी कि union territory में ये लागू होंगे या नहीं होंगे तो 243, L में ये होगा M में क्या होगा M में कुछ छेत्रों में ये लागू नहीं होंगे जैसे कि नोर्थ इस्टन के छेत्र हैं वहाँ पे लागू नहीं होंगे 243 M हो गया वई L के बाद M फिर क्या हुआ N में विद्मान विद्यों वई पहले से जो चली आ रही है उनमें लागू होंगे या नहीं होंगे और 243 हों में कोट का ज्यादा चकर नहीं है वई इसमें ठीक है तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं अगर आप बैठ के 10 मिनट भी सको देंगे तो वहिए आपके बिल्कुल याद हो जाएंगे ऐसे याद करेंगे तो फिर आप भूल नहीं पाएंगे और आप थोड़ी सी अगर ट्रिक का वो देखेंगे तो वही आपको ज्यादा मतलब ज्यादा दिन तक नहीं रहेगा ट्रिक तो यह कि वही एक्जाम से दो-तिन दिन पहले ही चलती है इससे वह नहीं होता याद रखें भई ठीक है जब भी एक्जाम होगा कोई भी एक्जाम हो क्या पता कभी आपको लिखना पड़ जाए भी किसी आर्टिकल को तो दिक्कत आ जाएगी तो वही आगे की तरफ बढ़ते हैं अब नगर पालिका के उपर डिसकस करेंगे भी नगर पालिका में आपको ज्यादा अब प्रोब्लम नहीं आईगे अगर आपने यह याद कर लिए न तो अब ज्यादा मुश्किल नहीं होगी क्योंकि सेम एजीटीज है सेम एजीटीज होगा बस पी से स्टार्ट होजेगा ओके बाद पी से स्टार्ट होगा देखिए हम बताते हैं आपको सेम एजीटीज इन के साथ थोड़ा कंपेर करेंगे चलो वह आगे की तरफ बढ़ते हैं आईए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं नगरपालिका यानिकि मुनी से प्लिटेज यानिकि सुईदान में नगरपालिकाओं के कौन-कौन से अनुछे दें वही तो नगरपालिकाओं की बात जो सुविधान में हुई है वो आर्टिकल 243 यानि की पी से और आर्टिकल 243 जड़ जीतक हुई है जड़ जीतक यानि की किसकी बात हुई है नगरपालिकाओं की बात हुई है और यह सुविधान में कौन से पार्ट में है वही यह पार्ट 9A में सम्मिली थे वही इसके अंतरगत कितने विशे हैं बारवी अनुसुची में है वही बारवी अनुसुची है वही इसके अंतरगत और उसमें कितने विशे सामिल किये गए हैं 21 18 विषय किसको देगे हैं नगरपालिकाओं को देगे हैं और 29 विषय इसको दिये गए हैं पंचायत तो को दिये गए हैं 11 विए अनुसुची के according भाई आर्टिकल की बात करते हैं वही आर्टिकल कहां से start होते से मेईग Cinnamon वही थोड़ा सा आप compare करने के कोशिश क्यीए किसमें बात तीए भी किसकी होई थी दैफिनेशन की बात वसी नागर पालिका को और में हुई है तो नगर यूए था इसके बात किरिकल कुछ यहाँ पे ज़ Guinea लेत agree है यहाँ पर भी तो गठन की बात हुई है तोनगर पालिका के गठन की बात कौन से आर्टिकल में हुई है तो 243 क्यूं में हुई है यानि कि 243 के बाद थे में बात हुई है नगरपालिकाओं का गठन भई इसके बाद composition of the municipalities यानि कि क्या है नगरपालिकाओं के संद्चना कि नगरपालिकाओं के अंदर कौन-कौन से member होते हैं स्विधान के अंतरगत किन-किन मेंबर को मुनिसिपलिटी यानि कि नगरपालिका में सामिल किया जा सकता है यह राज्य की विदान सभा के उपर छोड़े गया है ठीक है तो इसमें composition की बात कहा पे हुई है आर में बात हुई है देखिए P में definition Q में उसके गठन की बात और R मे क्या है उसकी सनरचना की बात सेम एज़िटी वहाँ पे था definition फिर ग्राम सवाई थी फिर क्या था पंचायतों का गठन और फिर पंचायतों की सनरचना सेम एज़िटी जह भई अब यहाँ पे थोड़ी सी PQRS में देखिए भई Constitution and the Composition of the Ward Committee यानि कि नगरपालिका के अंदर जो Ward Committee बनाई जाती है उनकी composition और उनके गठन की बात कौन सी आर्टिकल में हुई है तो 243S में हुई है एक ये थोड़ा सा अलग है इसमें बस ये अलग आया है इसके इलावा यान की तिनों क्या है कि पंचायतों में भी थी और यहां भी है वई इसके बाद चलते हैं 243T में वई यहां पर देख लिजी वई दैके अकोर्डिंग वार्ड समीतियों आधिका गठन की सनचना इसके बाद 243 में चलते हैं यानि कि इंग्रिश में थोड़ा सा इजी होता है 243T में चलते हैं रिजर्वेशन ओफ सीट यहनिकी सथानों का आरक्षन कोई भी डिफरेंस नहीं है वहां पर पंचायतों के आरक्षन की बात थी यहां पर किसकी है नगरपालिका के सदश्यों के आरक्षन की बात है सेम एजीटीज है एक तियाई महिलाओं के लिए हैं और पूलेशन के रि सी और स्ट का रिजर्वेशन कीया गया है आर्टिकल याद रखेंगे आर्टिकल 243 एस में ये बात हुई है क्यारेशन ओंट यानि कि नगरपालिकाओं के कारियकाल की बात हुई है कितना कारियकाल होता है पहली मीटिंग से यह याद रखें वही जिस दिन election हुए उस दिन शें पात साल नहीं होता हैं पहली meeting जब होती है उससे पात साल होता है, जितने भी हमारे चाहे हं Lab की बात करें उनकी जिस दिन पहली meeting होती है उस 사ल गिने जाते हैं वही पंचायतों में भी ऐसा होता है, जब तब बंगनाय किया जाएं Nगर पालिकाओं का कारियकाल कितने साल का होता है, कितने साल का होता है लेकिन यह बात कौन से Арٹ曲 में हुई है, 243 टीम में बात हुई है, और वहां पे 243 पे, पैफ और पतंग में बात हुई है ठीक है वजी 243 V में चलते हैं V में कहा है Disqualification for the membership यानि कि सदश्यों के लिए नहीं हरता है और वहाँ पे फैप फैप और फल में किसकी बात हुई है सदश्यों के लिए नहीं हरता है क्या-क्या Disqualification है इसके लिए उमर कितनी है 21 साल है वोट बनवाने के लिए 18 साल वही ठीक है लड़ने के लिए चुनाव लड़ने के लिए 21 साल है ठीक है इसके बाद 243 डबलू में चलते हैं Power Authority and Responsibility of नगरपालिका नगरपालिका की सक्तियां प्रादिकार उरूत्तर दाईतो यानकी 243 बै में बात हुई है यानकी सक्तियां यानकी रज्य की विदानसवा इनको ऐसी सक्तियां देगी ताकि ये लोकल गवर्मेंट के तरीके से सावसासित तरीके से यानकी खुद किसी के उपर डिपेंड ना होई आगे की तरफ बढ़ते हैं आईए दोस्तो इसके बाद बात करते हैं आर्टिकल 243 एक्स यानकी पावर टू इंपोज दी टेक्सिज एंड फंड्स ओव दी मुनिश्य प्लिटिज यानकी नगरपालिकाओं की टेक्स लगाने की सक्ति और उनके पैसे की बात कौन सविदान के अनुछेद में हुई है यानकी आर्टिकल में हुई है तो याद रखेंगे भी 243 एक्स भई और 243 पै फै बै और बै में बै में क्या बात हुई है नगरपालिकाओं द्वारा कर अधीरोपित करने के सक्ति वे निदियां भई ठीक है भई? सेम एजीटीज पहले भी हमने पड़े है भई कहाँ पे थी भई ये 243 जी यानकी एच 243 एच में क्या बात हुई थी? पंचायतों की कर लगाने की सक्ति और इसके साथ में उनकी निदियों की बात हुई थी सेम एजीटीज है भई इसके बात 243 वाई भई वाई में क्या है? फिनांस कमिशन यानकी वितायोग के गठन की बात है मैं और वहाँ पे याद कीजिए एच के बाद आई था एच के बाद क्या था? आई था तो यहाँ पे छोटा साम लिख लेते हैं 243 आई में क्या बात हुई थी? गराम पंचायत के वितायोग की गराम पंचायत नहीं पंचायतों के वितायोग की बात कौन से आटिकल में हुई थी? 243 से नगरपालिकाओं के फिनांसियल पोजिशन के बारे में भी रिक्मेंडेशन देगा यानि के सेम वितायोग होगा ऐसा नहीं है कि अलग लग वितायोग होंगे वही वितायोग मुनिसिपलिटीज के बारे में भी रिकमेंडेशन देगा भई ठीक है किस आर्टिकल के तहत तो आर्टिकल कौन सा है भई आर्टिकल 243 वाई यानि कि 243 मैं यानि कि वितायोग भी इसके बाद 243 जड़ ओडिट अगांट यानि कि नगरपालिकाओं के खाते सेम एजिटी चलिया है तीन चे ट्रम बस डिफ्रेंस आई है कि खात्तों की जाच करना यानि कि खात्तों का रख रखा वह उनकी जाच की बात कौन से आर्टिकल में होई है तो 243 जड़ में होई है यानि कि 26 हो गया 26 और 27 प्रिक्ष्या है ठीक है वहां भी बात हुई थी 243 आई के बाद जे में 243 जे में वहां बात हुई थी 243 जड़ में इलेक्शन टुदी मुनिशपलिटी यानि कि नगरपालिकाओं का चुनाओ कों कराएगा भी राज्य निर्वाचनायों करवाएगा कों से गठित कब किया गया था 243 के के तहत किसकी पंचायतों के इलेक्शन की बात हुई थी वहां पे राज्य चुनावआउएग की बात हुई थी वही चुनावआउग यहाँ पर 243 जड़ेक्शन करवाएगा यानि कि चुनाओ करवाएगा भी ठीक है 243 जड़ी एजी के और यूनिएं यह जो लोज हैं यह लागू नहीं होते हैं वहां भी बात हुई थी 243 एल में बात हुई थी से में जीटीज है बई दोनों को आप थोड़ा सा रिलेट कीजिए इसके साथ में 243 जड़ी कमेटी फोर्दी डिस्टिक प्लेनिंग यह कुछ लगाया है बई यान कि जिला योजन समिति यान कि सहरों का सहरों के विकास के लिए एक जिला योजना समिति का गठन की आ जाएगा याद रखना बहुत इंपोर्टेंट आर्टिकल है यह समझ लीजिए आपके एक्जाम में डायरेक्ट आ सकता है क्योंकि इसकी तो बहुत वार चर्चा हो चुकी है हर्याना पं इसके उपर जड़ जड़ के बाद एसे स्टार्ट हुआ तो यहां फिर दोबारा से कैसे स्टार्ट कर दिया गया है हिंदी में थोड़ा मुश्किल है अगर देखे जाए तो 243 जड़ इवई यानिकी कमेटी फोर दी मेट्रोपोलिटन वई मेट्रोपोलिटन एरिया के लि हैं इसके बाद दोबार आज यह वह देखे इनके अगर देखे जाए तो जर्रणल क्योश्टन के हमारे में से कोई दोस्त कहेगा कि सरी इंके बारे में बताइए बताएंगे तो बहुतों लंबी कलास हो जएगे जर्नल क्योश्टिन के अंदर सभी की डेफिनेसन को इन्से चली आ रही हैं उन सब का क्या होगा क्या वो continue रहेंगी हां वह continue रहेंगी लेकिन कुछ नियम वसरतों के साथ जो कि इस स्विधान के इस आर्टिकल में दी गई है 243 यह चै में यह फिर जड़ एप में वही अब लास्ट है वही निर्वाचन जैसे कि 243 ओं में क्या बात वही कोई एंटरफेरेंस नहीं है बार टू इंटरफेरेंस दी कोट इन दी टरम्स ओव दी इलेक्टोरल मेटर यानि कि वही निर्वाचन समंदी मामलों में कोट के अस्तक्षेप का वर्जन है वही कोण से आर्टिकल में 243 यह गया और 243 यहां पे लिख रहे हैं वही जड़ ज वही यह हमारे थे वही 243 के सभी आर्टिकल आपको एक ही कलास के अंदर पूरे कंप्लीट करा दिये गए हैं ठीक है उमीद करते हैं आप सभी को कलियर हुए होंगे थोड़ा सा इनके समझ बीच में एनालोजी खुद करके देखी वही आपको अपने आप समझ में आजेगा ये तो समझ लीजिए कि वही इससे एक क्योशन तो आपका डारेक्ट इस आर्टिकल के उपर और दो से तीन क्योशन इनके बीच से जो जर्नल क्योशन हो सकते हैं वो पूछे जाएंगे वही पूछे जाएंगे इसके लिए पंचायती राज के लिए कौन सी कमेटी बलवन रिकोर्ड कंप्लीट हो चुकिया है नहरी पटवारी के एक क्लास और बाकी है यानि कि हमने ऐसा महोल तयार किया है कि सब चीजों को कोई भी चीज छोड़ी नहीं जाएगी और यहां पे अगर आप बीस पंदरा से बीस नमबर अगर पके कर लेते हैं तो कोई भी आपकी से कढने की बात आती है जहां पे हम छोड़ने की बात करते हैं हम वहीं से स्टार्ट करते हैं है यहां से लग बग बचों को क्लियर है वहां से आपके ज्यदा उसको स्ट्रोंग बनाएं वहां से अगर हरियाना जिक के साफ की वियूश्ण कट रहे हैं नंबर कट रहे हैं तो उसको बनाएं उसके उपर ज्यादा ध्यान दीजिए वै हमने पहले भी कहा है कि जो हम पढ़ा रहे हैं उसके उपर दिन में आप मैक्सिमम एक से डेड़ गंटा देंगे इस से ज़्यादा टाइम नहीं देंगे वह बात अलग लग यह नहीं कि हरियाना पंचाई ती राज के लिए एक गंटा देंगे एक गंटा लेंड पटवारी के स्पेशल सब्जेक्ट के लिए दें नहीं वही एक दिन में आपको स्पेशल सब्जेक्ट के लिए ये समझ सकते हैं कि आपका जो भी हम पढ़ा रहे हैं यह 20 नंबर के करीब है मलब अगर यह सब 20 तो आप यह सोच लिए जिए कि 90 का अगर पेपर है तो आप सतर के उपरा जिए उसको एक गंटा दीजिए दिन में जो भी आपको पढ़ाया जा रहे हैं आगर आज लेंड रिकोर्ड पढ़ने का मनना है तो लेंड रिकोर्ड पढ़िए वई आज आपका यहां की और कुछ प सकते हैं के नम है ठीक है तो फिर से हम करें हैं कुछ टीचर कहते कि इसी को पढ़िए इसी को पढ़िए नहीं हमारा जो पहली जो स्ट्रेट जी हमने बताई है उसके बारे में हमें एक दिन क्लास भी लेके आएंगे कि किस परकार पढ़ना है देखिए वह सब चीजों को ए अब हुआ व्य वह ने बताया है कि सब चीजें लगातार चल लही है Спेस्वald चल लिए है हरियाना पुलिस की अगर आप तयारी कर रहे हैंं की त्यारी कर रहे हैं lessons की त्यारी कर रहे हैं पढ़िए इस सी कोई आपको notification मिलेंगी और आपको बिल्कुल आपका जो भी आप पढ़ रहे हैं वो भी वेश्ट नहीं जाएगा बिल्कुल आपके exam में आने की वो सब संभावना है यह हमारा idea है ठीक है चलो भी अगली class में मिलते हैं कुछ और interesting topic के साथ नहरी पटवारी के उपर class लियाने की ही है चलो भी अगली class में मिलते हैं धन्यवाद